आज के समय में अगरबत्ती जो है सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश है हमारे भारत। पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो है अगरबत्तियां भारत में ही बनाई जाती हैं और एक्सपोर्ट की जाती हैं। लेकिन इसके पीछे जो है इसका इतिहास, जैसे कि मैंने अभी कुछ टॉपिक्स में बताया हुआ है, सो इतिहास इसका जानने की कोशिश करेंगे। उससे पहले एक छोटा सा जो शॉर्ट वीडियो है वो आप देख लीजिए। क्या आप जानते हैं कि अगरबत्ती का इतिहास क्या है और इसका आविष्कार और इसका उपयोग कौन सी जगह से और कौन से देश से किया गया था? अगरबत्ती का सबसे पुराना स्रोत जो है वेदों से है, विशेष रूप से अर्थवेद और ऋग्वेद। इसे एक सुगंध और औषधि उपकरण बनाने के लिए धूप बत्ती का प्रयोग किया जाता था। चिकित्सा के अनुसार आयुर्वेदिक में इसका पहला चरण जो है धूप को माना जाता था एक चिकित्सा के रूप में। धीरे धीरे इसका उपयोग बौद्ध के कुछ भिक्षुओं द्वारा इसका पेड़ की छाल और कुछ जड़ी बूटियों और बांस की जो तीलियां होती हैं उसके द्वारा सन 200 के आसपास चीनी भिक्षुओं के द्वारा इसे बनाना आरंभ किया गया। तो धूप जलाने का आविष्कार हमारे वेदों से है, जबकि अगरबत्ती का निर्माण चीनी भिक्षुओं के द्वारा किया गया था। इसी तरीके की फैक्ट वीडियोस देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो जैसे कि आप जानते होंगे कि भारत जो है अगरबत्ती का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है माना जाता है पूरी दुनिया भर में, और यहाँ पे अगरबत्ती बनाई भी जाती है और दुनिया में जो है एक्सपोर्ट अलग अलग देशों में जो है एक्सपोर्ट की जाती है। उसी बीच जो है हम बात करते हैं इसके इतिहास के बारे में। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, what is the history of agarbatti and dhoop sticks. Agarbatti एवं धूप स्टिक का जो है इतिहास क्या है। तो जो है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल के थ्रू मिलती रहेंगी। तो चैनल आप प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लीजिए। तो ज़्यादा समय ख़राब ना करते हुए बात करते हैं हम अपने टॉपिक के ऊपर। बेसिकली जो इसका इतिहास है उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले और सबसे पुराना स्रोत जो है वेदों को माना जाता था, मुख्य रूप से जो है ऋग्वेद और अर्थवेद से। लोग यहाँ पे औषधि के रूप में जो है धूप का उपयोग किया करते थे। आप ध्यान से इस बात को समझिए कि उस समय जो है धूप का उपयोग किया जाता था, ना कि अगरबत्ती का। तो धूप को किस तरीके से और किस लिए यूज़ किया जाता था, तो वहाँ पे जो है धूप को एक आयुर्वेदिक औषधि के रूप में लोग मानते थे और जो है इसका जलाकर कुछ जड़ी बूटियों और काफ़ी सारी चीज़ों का मिश्रण करके इसे जलाया जाता था और जलाने के बाद इसे औषधि मानक रूप के रूप में इस्तेमाल किया जाता था, जिसके का जिससे जो है किसी तरीके की कोई बीमारियां हों या फिर जो नेगेटिविटी जैसे हम मान के चलते हैं, तो उस तरीकों को शुद्ध करने के लिए जो है धूप का इस्तेमाल किया जाता था, काफ़ी सारी जो है जड़ी बूटियों को उपयोग में लाकर और जलाकर। तो ये जो है हमारा वेदों से निकल के आया है हमारा धूप।
जिसे हम धूप का जो मानक प्रचलन अभी धूप स्टिक के नाम से जो चलती है। बाद में कुछ ईसा पूर्व के लगभग 200 ईसा पूर्व में माना जाता है कि 200 ईसा पूर्व में कुछ चीनी भिक्षुओं के द्वारा चीनी भिक्षुओं के द्वारा जो है सन 200 ईसा पूर्व में इसे अगरबत्ती के रूप में इस्तेमाल किया जाने लगा। और लोगों का जो है जो मटेरियल्स होते थे तो पुराने जड़ी बूटियों के ज़रिए से जो है इसका एक मटेरियल तैयार करके बैम्बू के रूप में इसे बनाने की शुरुआत किया गया, जिसे हम अगरबत्ती का नाम देते हैं। अगरबत्ती बेसिकली जो है 200 ईसा पूर्व में चीनी भिक्षुओं के द्वारा इसे बनाया गया और इसमें काफ़ी सारे मटेरियल्स का जो है बैम्बू पे लपेट कर, जैसे कि हैंडमेड स्टिक्स आपने देखी होंगी, तो उसी तरीके से लपेट कर जो है इसे बनाया जाने लगा सन 200 ईसा पूर्व में चाइना के द्वारा। और जो है वहाँ से बौद्ध अनुयायियों के द्वारा फिर इसका प्रचलन धीरे धीरे से बढ़ने लगा, क्योंकि उस समय बौद्ध धर्म में काफ़ी बड़ी संख्या में धूप का उपयोग किया जाता था और अगरबत्ती का निर्माण होने के बाद इसे प्रचलन में लाया गया। फिर चाइना, जापान और ऐसे कुछ देशों में इसकी प्रचलन जो है बढ़ गई अगरबत्ती की। तो यहीं पर इतिहास अगर समझा जाए तो धूप का जो हमारे वेदों से है, जबकि अगरबत्ती बनाने का इतिहास 200 ईसा पूर्व में चाइना के द्वारा किया गया। धीरे धीरे इसका प्रचलन बढ़ते गया, लोग इसे समझते गए, जानते गए और काफ़ी सारे सुगंध और खुशबुओं की इस आ, मतलब प्रचलन इतनी ज़्यादा बढ़ने लगी कि लोग हर एक चीज़ों पे, छोटी छोटी चीज़ों में पूजा हो गया और काफ़ी सारी चीज़ों में इसका इस्तेमाल किया जाने लगा। लेकिन उस टाइम क्या है, अगरबत्ती का इस्तेमाल हमारे भारत में नहीं होता था। लोग जो है धूप बत्ती का ही इस्तेमाल किया करते थे, क्योंकि उस समय जो कि ज़रूरत की जो मटेरियल्स हैं और लोगों में जानने की जागरूकता जो है बहुत कम थी, जिससे अगरबत्ती का निर्माण यहाँ नहीं किया जाता था। बाद में कुछ ऐसी चीज़ें जो है यहाँ भी इस्तेमाल किए जाने लगे और लकड़ी की लेपों में इसे बनाकर फिर अगरबत्ती का निर्माण यहाँ भी किया गया। तो बाद में जो है भारत में अगरबत्ती का इस्तेमाल जो है बनाने का इस्तेमाल और उपयोग करने का इस्तेमाल किया जाने लगा। तो इसी तरीके से जो है इसका प्रचलन धीरे धीरे बढ़ते गया और जिस तरीके से अभी और आप और हम जैसे यूज़ करते हैं तो काफ़ी बड़ी मात्रा में जो है इसका यूज़ किया जाने लगा और एक प्रचलन बन गई, पूजा में काफ़ी सारे चीज़ों में इसका जो है उपयोग किया जाने लगा। और यही एक छोटा सा इतिहास था इसके बारे में, और काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लेकिन इसको बताने के लिए काफ़ी समय लगेगा और काफ़ी सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। तो बेसिकली यही एक छोटा सा इतिहास है। चाहे तो इसको अच्छे तरीके से समझ समझने के लिए आप जो है विकीपीडिया पे सर्च करके इसके बारे में जान सकते हैं। और जो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियोस आपको अच्छी ज़रूर लगी होंगी। मिलते हैं अगले आने वाले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।